स्वागत है आप सभी साथियों का Drishti PCS के स्टेट एटलस प्रोग्राम के इस नई वीडियो में। मेरा नाम है सलमान और आज हम उत्तर प्रदेश स्टेट एटलस के बारे में चर्चा करेंगे, यानी कि इस प्रोग्राम के माध्यम से उत्तर प्रदेश में जो भी स्थान बीते हफ्ते सुर्खियों में रहे उनके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। तो आइए एपिसोड की शुरुआत करते हैं बीते एपिसोड के अभ्यास प्रश्न के साथ। अभ्यास प्रश्न में आप सभी से पूछा गया था, धुरिया जनजाति निम्नलिखित में से किस जिले में निवास नहीं करती है? तो इस प्रश्न का जो उत्तर है तकरीबन सभी विद्यार्थियों ने सही जवाब दिया, लेकिन इसका क्या उत्तर होगा हमें तो बताना ही होगा। तो धुरिया जनजाति जो है उत्तर प्रदेश के सोनभद्र, जौनपुर और मिर्जापुर जिले में मुख्य रूप से निवास करती है। यदि इस जनजाति की बात करें तो इसका जो संकेंद्रण है इस तीन जिलों में उत्तर प्रदेश में ज्यादा देखा जाता है, जबकि वहीं बिजनौर की बात करें तो बिजनौर जिले में यह जनजाति निवास नहीं करती है। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा डी वाला हो जाएगा। आइए एक बार बिजनौर की स्थिति को मानचित्र पर देख लेते हैं। तो बिजनौर की अगर बात करें, ये तो पश्चिमी उत्तर प्रदेश का एक जिला है, आप सभी यहाँ पर देख सकते हैं कि इसकी स्थिति यहाँ पर है। और इससे संलग्न अगर जिलों की हम बात करें तो इसमें मुजफ्फरनगर, मेरठ, ज्योतिबा फूले नगर, यह तीन जिले जो हैं इसके साथ आप सभी स्पष्ट रूप से इस मानचित्र में संलग्न देख सकते हैं। अब यहां पर यह कुछ स्थान दिया हुआ है, तो आप सभी को यह बताना है कि बिजनौर से दूसरे राज्य के कौन-कौन से जिले संलग्न है या कौन-कौन से स्थान है जो बिजनौर के साथ अपनी सीमा को साझा करते हैं। इसका उत्तर आप सभी कमेंट सेक्शन में दे सकते हैं। तो ये मोटा-मोटी जवाब रहा और इससे संबंधित मानचित्र रहा। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा बिजनौर हो जाएगा। और आइए देखते हैं कि इस एपिसोड का पहला सवाल क्या बनाया गया है। निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? Khelo India Games University का आयोजन वाराणसी, लखनऊ और कानपुर में किया जाएगा। इस चैंपियनशिप के अंतर्गत निशानेबाजी प्रतियोगिता का आयोजन नोएडा में किया जाएगा। कूट का प्रयोग करते हुए आपको सही जवाब देना है। तो दरअसल अभी Khelo India Games University का जो कार्यक्रम है यह उत्तर प्रदेश के खेल एवं युवा मामले के द्वारा और साथ ही साथ भारतीय खेल प्राधिकरण के द्वारा घोषित कर दिया गया है। और इसका जो कार्यक्रम है यह 12 दिवसीय कार्यक्रम है, यानी कि इसका आयोजन 12 दिनों तक किया जाएगा, जो कि उत्तर प्रदेश में ही किया जाएगा। उत्तर प्रदेश में अगर बात करें तो इसका आयोजन जो है वाराणसी, लखनऊ और गोरखपुर में किया जाएगा। इसके अलावा नोएडा में भी इसका आयोजन किया जाएगा, यानी कि उत्तर प्रदेश के 4 जिलों में इसका आयोजन किया जाएगा, जिसमें वाराणसी, लखनऊ, गोरखपुर और नोएडा शामिल है। जबकि निशानेबाजी प्रतियोगिता का आयोजन जो है उत्तर प्रदेश में ना करके दिल्ली में किया जाएगा।
नई दिल्ली में। तो यहाँ पर आप सभी अगर देखें तो दूसरा स्टेटमेंट गलत हो जाता है क्योंकि यहाँ पर नोएडा दिया हुआ है। वहीं अगर हम बात करें कानपुर, तो कानपुर में इसका आयोजन ना होकर के बल्कि गोरखपुर में हो रहा है। गोरखपुर, नोएडा, लखनऊ और वाराणसी में। और नोएडा की अगर बात करें तो नोएडा में कुश्ती प्रतियोगिता का आयोजन किया जाएगा। तो दोनों ही स्टेटमेंट गलत है, तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा डी वाला हो जाएगा। आइए देखते हैं कि ये चारों स्थान मैप में कहां-कहां पर स्थित हैं। तो वाराणसी की अगर हम स्थिति को देखें तो वाराणसी यहां पर स्थित है। वहीं अगर लखनऊ की बात करें तो लखनऊ यहां पर स्थित है। अगर हम नोएडा की बात करें, जिसे हम गौतम बुद्ध नगर भी कहते हैं, हालांकि गौतम बुद्ध नगर में सिर्फ नोएडा ही शामिल नहीं है, नोएडा, ग्रेटर नोएडा, दनकौर इत्यादि अन्य क्षेत्र भी शामिल हैं। तो ये यहां पर कुछ इस तरह से है, यहां पर गाजियाबाद के पास आप देखेंगे तो यहां पर यह स्थित है। ये एनसीआर वाला क्षेत्र है, यानी कि नेशनल कैपिटल रीजन वाले क्षेत्र के अंतर्गत शामिल है। इसके अलावा गोरखपुर भी में भी इसका आयोजन किया जा रहा है। तो ये वो चार स्थान हो गए उत्तर प्रदेश में जहां पर इसका आयोजन किया जाएगा। तो प्रश्न का उत्तर डी वाला हो जाएगा। चलते हैं अगले प्रश्न की ओर। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? राष्ट्रीय राजमार्ग 30 राज्य में बहराइच से प्रवेश करता है। यह बरेली, शाहजहांपुर, प्रयागराज आदि जिलों से होते हुए मध्य प्रदेश में प्रवेश कर जाता है। कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर चुनना है। अगर राष्ट्रीय राजमार्ग 30 की बात करें तो यह उत्तर प्रदेश में बहराइच जिले से प्रवेश न करके बल्कि उत्तर प्रदेश के पीलीभीत जिले से प्रवेश करता है। यहां पर अगर हम देखें तो यह पीलीभीत जिला है और यहीं पर आप देख सकते हैं कि यह राष्ट्रीय राजमार्ग 30 जो है यह यहाँ पर प्रवेश कर रहा है। इसके बाद ये आगे बरेली में, फिर इसके बाद ये यहाँ आगे बढ़ता है शाहजहांपुर में, और फिर इसके बाद ये आगे बढ़ते हुए हरदोई, लखनऊ होते हुए ये फिर आगे इसी तरह से कुछ रायबरेली से गुजरते हुए, फिर प्रतापगढ़ से गुजरते हुए और ये प्रयागराज पहुंचता है। फिर प्रयागराज से होते हुए यह मध्य प्रदेश में प्रवेश कर जाता है। तो यहाँ पर अगर हम देखें जो दूसरा वाला स्टेटमेंट है बिल्कुल सही है, जबकि पहला वाला गलत हो जाता है क्योंकि यह बहराइच से नहीं बल्कि पीलीभीत से राज्य में प्रवेश करता है। तो इस तरह से पहला स्टेटमेंट गलत है जबकि दूसरा सही है। तो प्रश्न का उत्तर हो जाएगा बी वाला, यानी कि केवल दो। अगला सवाल है, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? लखनऊ और हरदोई में PM MITRA Park का शुभारंभ किया गया है। हरदोई की सीमा सात जिलों के साथ संलग्न होती है। कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चुनाव करना है। दरअसल अभी हाल ही में लखनऊ और हरदोई में PM MITRA Park का शुभारंभ किया गया है, तो यह बिल्कुल सही है। अब इसको देखते हैं कि हरदोई जिले की सीमा जो है कितने जिलों के साथ संलग्न होती है। तो हरदोई जिले को अगर हम मानचित्र पर देखें तो हरदोई की स्थिति कुछ यहां पर आप देख सकते हैं कि यह इस तरह से स्थित है और इससे सटे हुए या इससे संलग्न जिलों की अगर हम बात करें उनकी संख्या कितनी है, तो यहां पर हम देखें एक तो शाहजहांपुर है, फिर फर्रुखाबाद है, फिर कन्नौज आप देख सकते हैं, इसके बाद कानपुर नगर की सीमा भी इसके साथ संलग्न है, इसके बाद उन्नाव, फिर लखनऊ, फिर यहाँ पर आप एक देख सकते हैं कि सीतापुर और फिर ये खीरी, लखीमपुर खीरी। तो अगर संख्या गिने तो एक, दो, तीन, चार, पांच, छह, सात, आठ, तो आठ जिले हैं जो कि इसके साथ अपनी सीमा को साझा करते हैं, जबकि जो स्टेटमेंट दिया हुआ है इसमें सिर्फ सात जिलों की बात कर रहा है। तो यह वाला कथन गलत हो जाता है, यानी कि पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, यानी कि ए वाला विकल्प इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। चलते हैं आगे की तरफ। सवाल है, निम्नलिखित पक्षी विहार अभ्यारण्य में से कौन सा पश्चिम की पूर्व की ओर सही क्रम है? ओखला, समन, सांडी, समसपुर, यह चार पक्षी विहार अभ्यारण्य है। इनको अलग-अलग क्रम में व्यवस्थित करके चार विकल्पों के रूप में आपके सामने दिया गया है और आपको सही क्रम में बताना है कि पश्चिम से पूर्व की ओर इनका सही क्रम क्या होगा। अगर ओखला की बात करें तो यह उत्तर प्रदेश के गौतम बुद्ध नगर जिले में स्थित है। वहीं अगर समन पक्षी विहार की बात करें तो यह मैनपुरी में है। सांडी की अगर हम बात करें तो यह हरदोई में है। वहीं अगर समसपुर की बात करें तो यह रायबरेली में है। तो अब यहां पर हम यह जान चुके हैं कि यह किन-किन जिलों में स्थित है और इन जिलों को अगर हम पश्चिम की पूर्व की ओर से देखें तो क्या सही इसका उत्तर होगा। तो सबसे पहले अगर हम देखें पश्चिम की ओर तो गौतम बुद्ध नगर की स्थिति को अगर हम देखें तो ये यहां पर पड़ेगी, यानी कि यहां पर सबसे पश्चिम की ओर ओखला पक्षी विहार स्थित होगा। जो दूसरा क्रम दिया हुआ है, अगर हम बात करें, दूसरा दिया हुआ है यहां पर समन दिया हुआ है, समन की स्थिति है मैनपुरी। तो मैनपुरी को अगर हम देखें, मैनपुरी की स्थिति यहां पर है। इसके बाद अगर हम तीसरा कौन सा दिया हुआ है यहां पर देखें, तीसरा दिया हुआ है सांडी। तो सांडी पक्षी विहार की स्थिति जो है हरदोई में है। हरदोई जिले को अगर हम देखें तो ये कुछ यहां पर स्थित है। और उसके बाद जो समसपुर दिया हुआ है वह रायबरेली में, तो रायबरेली की स्थिति यह यहां पर है। अब अगर पश्चिम से पूर्व की ओर अगर हम देखें तो सबसे पहले हो जाएगा ओखला, यानी कि गौतम बुद्ध नगर, उसके बाद मैनपुरी, हरदोई और रायबरेली। तो यही इसका सही क्रम हो जाएगा, यानी जो पहला वाला विकल्प दिया हुआ है यही इस प्रश्न का बिल्कुल सही उत्तर हो जाएगा। तो सबसे पश्चिम की ओर ओखला पक्षी विहार, उसके बाद समन, उसके बाद सांडी और सबसे अंत में समसपुर पक्षी विहार, जो कि उत्तर प्रदेश के रायबरेली जिले में स्थित है। चलते हैं अगले सवाल की तरफ। उत्तर प्रदेश के रेखा मानचित्र पर चार खनिजों के उत्पादन क्षेत्र को ए, बी, सी एवं डी द्वारा दर्शाया गया है। निम्नलिखित में से किस खनिज को सही स्थान पर नहीं दर्शाया गया है?
Fire clay, platinum, silica sand और जिप्सम। तो इन चारों खनिजों के जो उत्पादन क्षेत्र है उत्तर प्रदेश में, यानी कि उत्तर प्रदेश के किन जिलों से, किन स्थान से इसका उत्पादन किया जाता है, उसको इस मानचित्र पर ए, बी, सी एवं डी के द्वारा दर्शाया गया है। और इसका आपको सही उत्तर यह बताना है कि कौन सा खनिज इसमें ऐसा है जिसके उत्पादन क्षेत्र को इस मानचित्र पर सही तरीके से नहीं दर्शाया गया है। तो अगर फायर क्ले की हम बात करें तो यहां पर आप देखें फायर क्ले की स्थिति यहां पर दर्शाई गई है। तो फायर क्ले उत्तर प्रदेश में मिर्जापुर और झांसी में उत्पादित किया जाता है। तो यहां पर अगर हम एक ही स्थिति को देखें तो ए जो है यहां पर यहां पर दर्शाया गया है और ये जो जिला है यह मिर्जापुर है। तो यानी कि फायर क्ले का जो उत्पादन क्षेत्र है मिर्जापुर, इसको मानचित्र पर बिल्कुल सही तरीके से दर्शाया गया है। वहीं प्लेटिनम की अगर हम बात करें तो प्लेटिनम जो है यह उत्तर प्रदेश में यहां पर आप देखिए बी से दर्शाया गया और यह जो जिला है यह सोनभद्र जिला है, यह उत्तर प्रदेश का सोनभद्र जिला है। जबकि प्लेटिनम का उत्पादन उत्तर प्रदेश में सोनभद्र में ना होकर के बल्कि ललितपुर में होता है। और ललितपुर की स्थिति को हम देखें तो ललितपुर यहां पर कुछ इस तरह से आप देख सकते हैं कि यहां पर स्थित है। तो बी वाला विकल्प जो बी होना चाहिए वो यहां पर होना चाहिए, इसलिए बी वाला ही आपका सही उत्तर हो जाएगा। यहां पर आप देख सकते हैं कि ललितपुर की जो सीमाएं हैं यह मध्य प्रदेश के कुछ जिलों के साथ अपनी सीमा को साझा करती है। तो कमेंट सेक्शन में आपको बताना है कि ललितपुर जो है अपनी सीमा मध्य प्रदेश के किन किन जिलों के साथ साझा करता है। आइए बात करते हैं अगले खनिज की, सिलिका सैंड, जो कि यहाँ पर सी से दर्शाया गया है। तो सिलिका की अगर हम बात करें तो सिलिका जो है प्रयागराज, चित्रकूट और चंदौली जिलों में मुख्य रूप से उत्तर प्रदेश में उत्पादित किया जाता है। तो सी की जो स्थिति यहाँ पर दिखाई जा रही है यह चित्रकूट की दिखाई जा रही है, यानी कि यह भी बिल्कुल सही दर्शाया गया। हालांकि यह प्रयागराज में, इसके अलावा चंदौली में भी इसका उत्पादन किया जाता है। और सबसे अंत में जिप्सम दिया है डी, और जिप्सम का उत्पादन जो है सही दिखाया गया है यहाँ पर, क्योंकि यह उत्तर प्रदेश के झांसी जिले में उत्पादित किया जाता है। और झांसी की स्थिति कुछ यह इस तरह से यहाँ पर है, इसे डी द्वारा प्रदर्शित किया गया है। तो इसका भी प्रदर्शन इस मानचित्र पर बिल्कुल सही किया गया है। तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाता है आपका बी वाला हो जाएगा, क्योंकि प्लेटिनम का उत्पादन ललितपुर में होता है और ललितपुर की स्थिति यहां पर है, जबकि इसे यहां सोनभद्र पर दर्शाया गया है। चलिए एपिसोड को आगे बढ़ाते हैं। Brahmanda Ghat निम्नलिखित में से किस जिले में स्थित है? विकल्प है मथुरा, गोरखपुर, प्रयागराज या फिर वाराणसी। तो Brahmanda Ghat की अगर हम बात करें तो Brahmanda Ghat हिंदू धार्मिक मान्यताओं में अपना एक अलग ही स्थान रखता है और ऐसी मान्यता है कि यहाँ पर भगवान श्री कृष्ण ने अपने मुख में बचपन के दौरान ही माता यशोदा को जो पूरा ब्रह्मांड है उसको यहाँ पर दिखा दिया था, जिसकी वजह से इसका अपना ही एक महत्व है हिंदू धर्म में। और यह जो है मथुरा में स्थित है। मथुरा में गोकुल के पास एक स्थान है महुवन, वहीं पर यह यमुना नदी के किनारे पर स्थित है। तो अगर इसकी स्थिति को हम देखें मानचित्र पर, यह गूगल मानचित्र है मथुरा जिले का, यहां पर यदि देखें तो यह यमुना नदी कुछ इस तरह से प्रवाहित हो रही है और यहीं पर आप देख सकते हैं ये Brahmanda Ghat है गोकुल में, यहीं पर एक स्थान है महुअन, तो यहीं पर यह स्थित है। तो इस तरह से प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ए वाला हो जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है? बेतवा नदी मध्य प्रदेश के रायसेन जिले से निकलती है। यह उत्तर प्रदेश में ललितपुर, झांसी और जालौन से बहते हुए हमीरपुर में गंगा नदी में मिल जाती है। कूट का प्रयोग करते हुए सही उत्तर का चुनाव करना है। बेतवा नदी की अगर हम बात करें तो यह मध्य प्रदेश के रायसेन जिले से उद्गमित होती है। पहला स्टेटमेंट बिल्कुल सही है, जबकि दूसरा स्टेटमेंट जो है यह उत्तर प्रदेश में ललितपुर, झांसी और जालौन से बहते हुए हमीरपुर में गंगा नदी में मिल जाती है, तो यह कथन बिल्कुल गलत है। गंगा नदी में नहीं बल्कि यह यमुना नदी में मिल जाती है, जबकि यह ललितपुर, झांसी, जालौन और हमीरपुर में उत्तर प्रदेश में प्रवाहित होती है। इतना तो सही है, लेकिन यह गंगा नदी ना होकर के यमुना नदी इसका सही स्टेटमेंट हो जाएगा। तो इस प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा केवल एक हो जाएगा। इसको मानचित्र पर यदि हम देखें तो कुछ इस तरह से आप देखेंगे कि यहाँ पर यह मध्य प्रदेश का रायसेन जिला है और यहीं से यह उत्तर की ओर प्रवाहित होते हुए कुछ इस तरह से आगे बढ़ जाती है। यहाँ पर आप देखें तो यह ललितपुर है और फिर ये कुछ इस तरह से आगे बढ़ते हुए यहाँ पर देखें झांसी, फिर इस तरह से कुछ इसी आगे यहाँ पर यहीं पर हमीरपुर, जालौन से बहते हुए कुछ इस तरह से आगे जाती है। और यहाँ पर ये जो नदी है यह यमुना नदी है। यहीं पर हमीरपुर में ये जो स्थान है ये हमीरपुर है और यहीं पर यह यमुना नदी में मिल जाती है। यहां पर अगर आप देखें ये बेतवा नदी है, यह ललितपुर, फिर झांसी, फिर ये जालौन ये वाला जो जिला है, और फिर इसके बाद ये हमीरपुर, ये यहीं पर यमुना नदी में मिल जा रही है। ये यमुना नदी कुछ इस तरह से प्रवाहित हो रही है। तो इस तरह से प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा ए वाला हो जाएगा। चलते हैं आगे की ओर। निम्नलिखित में से कौन सा जलप्रपात मिर्जापुर में स्थित नहीं है? विकल्प है लखनिया, विंधाम, चूनादरी और सबसे अंत में है शबरी जलप्रपात। तो यहां पर आपको बताना है कि वह कौन सा जलप्रपात है जो कि उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले में स्थित नहीं है। तो लखनिया, विंधाम और चूनादरी जलप्रपात जो है यह उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले में स्थित है, जबकि शबरी जलप्रपात जो है यह उत्तर प्रदेश के मिर्जापुर जिले में ना स्थित होकर के बल्कि चित्रकूट में स्थित है।
चित्रकूट की स्थिति को अगर हम मानचित्र पर देखें तो यहाँ से आप सभी देख सकते हैं कि यह यहाँ पर स्थित है। मध्य प्रदेश के कुछ जिले इसके साथ अपनी सीमा को साझा करते हैं। तो इसका उत्तर आप सभी को कमेंट सेक्शन में बताना है कि वह कौन सा जिला है या कौन कौन से जिले हैं मध्य प्रदेश के जो कि चित्रकूट के साथ अपनी सीमा को साझा करते हैं। जबकि यदि यहाँ पर देखें उत्तर प्रदेश के कौन से जिले इसके साथ संलग्न है तो बांदा, फतेहपुर, कौशाम्बी और इलाहाबाद या प्रयागराज जिसे आप कहते हैं, ये चित्रकूट के साथ अपनी सीमा को साझा करते हैं। तो प्रश्न का जो सही उत्तर हो जाएगा डी, यानी कि शबरी जो है यह मिर्जापुर में स्थित नहीं है। अब सबसे अंत वाला जो प्रश्न है ये आप सभी के लिए अभ्यास प्रश्न है। जैसा कि आप सभी जानते हैं कि प्रत्येक एपिसोड में आप सभी के लिए एक अभ्यास प्रश्न दिया जाता है जिससे कि आपकी स्थिति का स्वयं आकलन आप खुद से कर सकें और यह ज्ञात कर सके कि अभी आपको और कितनी मेहनत करनी है, खासकर स्टेट एटलस पोर्शन पर यानी कि मानचित्रों के कार्य में आपको अभी कितना और मेहनत करना है और आपकी स्थिति अभी क्या है। तो सवाल बनाया गया है, निम्नलिखित में से कौन सा या कौन से कथन सही है या सही है। चंबल नदी महादेव पहाड़ी से उद्गमित होती है। यहाँ पर चंबल नदी की बात कर रहा है और यह उत्तर प्रदेश के आगरा जिले में यमुना नदी में मिल जाती है। कूट का प्रयोग करते हुए आपको सही उत्तर का चुनाव करना है। तो क्या होगा इस प्रश्न का सही उत्तर? कमेंट सेक्शन में अपने उत्तर को दर्ज कर दीजिए। तो मिलते हैं अगले एपिसोड में कुछ नए प्रश्नों के साथ। तब तक पढ़ते रहिए, आगे बढ़ते रहिए। शुक्रिया।